सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। Hello Dosto, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली Realme 9 Pro के अंदर Realme UI 3.0 का A.34 का अपडेट जो है रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है। और इस अपडेट को करने के बाद क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं और क्या है इसका अपडेट लॉग, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं Realme 9 Pro का मॉडल नंबर RMX3471 है और इस नए अपडेट का जो वर्जन है A.34 है और ये ऑफिशियल वर्जन है दोस्तों, I mean stable update है। और इस अपडेट का जो साइज है 411 MB का है। तो ये रहा इसका बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात की जाए इसके अपडेट लॉग की, तो यहाँ पर अपडेट लॉग में सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर मार्च और अप्रैल का integrate I mean April fifth 2022 के साथ करंट मंथ का latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वाईफाई के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो वाईफाई का कनेक्शन है वो प्रॉब्लम करता था, प्रॉपरली जो है कनेक्ट नहीं हो पाता था वाईफाई से, तो उसको इस अपडेट के थ्रू ऑप्टिमाइज करके वाईफाई के कनेक्शन को बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप वाईफाई यूज करते हैं तो आपको काफी क्विक रिस्पॉन्स के साथ वाईफाई कनेक्शन या कनेक्टिविटी देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो रियर कैमरा है उसमें फोटो लेने पर ब्लर प्रॉब्लम होता था, फोटो जो है क्लियर आता नहीं था, ब्लर हो जाता था, तो उसको यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अगर आप फोटो वगैरह लेते हैं तो आपको काफी क्लियर फोटो देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है स्लाइटली अपग्रेड देखने को मिलता है। जो पहले थोड़ा बहुत बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ता था उसको यहाँ पर रिड्यूस करके बैटरी परफॉर्मेंस को थोड़ा इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि आपको थोड़ा improve battery backup, battery uses देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ।
एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों जो गेम परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छा देखने को मिलता है। जो फ्रेम ड्रॉप और लेगिंग इशू थोड़ा बहुत देखने को मिलता था उसको यहाँ पर रिड्यूस करके गेम के परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज कर दिया है, बूस्ट कर दिया है, जिससे कि अगर आप गेम प्ले करते हैं, गेम खेलते हैं तो आपको काफी स्मूथ और स्टेबल गेम प्ले देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। तो ये रहा दोस्तों Realme 9 Pro का full update log, change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।